पंजाब में चार विधानसभा पे हुए उपचुनाव में तीन में आम आदमी पार्टी ने जीत हासिल की है। हालाँकि बरनाला में हार का सामना भी करना पड़ा है। हमारे साथ कैबिनेट मंत्री हैं हरजोत बैंस। बैंस साहब, चार में से तीन सीटें जीते हैं, राजनीतिक क्या मायने हैं इस जीत के आने वाले वक्त के लिए?
देखिए जी, ढाई साल के जो काम है सरकार के, हमारे माननीय मुख्यमंत्री भगवंत मान जी ने जो काम किए हैं, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, रोज़गार, नहरी पानी, इरिगेशन, किसानी, नौजवानों के लिए, उस पर पंजाब के लोगों ने मोहर लगाई है। ये जो चार विधानसभा सीट थी, ये माझा, मालवा और दोआबा पंजाब के तीनों क्षेत्रों में थी और हमने तीनों क्षेत्रों में जो है क्लीन स्वीप किया है। बात करूँ माझा की, 2022 में खास कर कर गुरदासपुर का एरिया, हालाँकि हम 117 में से बानवे सीट जीते थे, 92 सीट्स हमने जीती थी, पर वहाँ हम हमारी परफॉर्मेंस, हम पाँच सात सीटें हारे थे। आज उस क्षेत्र में भी हमारी जिस तरीके से कंफर्टेबली हमने वो सीट जीती है, हालाँकि वो सीट सुखजिंदर रंधावा जो कांग्रेस के राजस्थान के प्रभारी हैं, फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, वो अपना किला नहीं बचा सके। उन्होंने अपना सारा जोर लगा दिया कांग्रेस ने, तब भी वो सीट हम जीते हैं। तो अब माझा भी क्लीन स्वीप है और दुआबा, दुआबा में चब्बेवाल सीट पर हमारे 30 साल के नौजवान ने तीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से जीत हासिल की है। और अगर मैं मालवे की बात करूं, गिद्दड़बाहा, जो स्टेट कांग्रेस प्रेसिडेंट जिनकी पत्नी वहां से लड़ रही थी, वो सीट भी हम एक कंफर्टेबल दस हज़ार से ऊपर के मार्जिन से जीते हैं। तो तीनों क्षेत्रों में आम आदमी पार्टी ने जीत हासिल की है। इसका साफ और साफ राजनीतिक मायने अगर आप पूछेंगे ये है कि पंजाब की अवाम, पंजाब की जनता, पंजाब के लोग पंजाब सरकार के ढाई साल के कामों से बेहद खुश हैं, वो संतोषजनक हैं और इसीलिए इस बाईपोल्स में उन्होंने इतना बड़ा जो हमारे हक में जो है ये फैसला सुनाया है।
और ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, तीन जो हैं कंस्टिट्यूंसीज जो आप ने जो है कांग्रेस से छीन ली, पर आपका जो एक स्ट्रांग होल्ड था बरनाला, वो जो है आपसे छिटक गया है।
नहीं, आप बरनाला के नतीजा जो अभी फाइनल फिगर्स आएंगी, अब सुबह से जो है हम बरनाला सीट पर काफ़ी आगे थे। आपको पता है कि बरनाला सीट पर हमारे ही एक साथी वो नाराज़ होकर उन्होंने भी कंटेस्ट किया और उन्होंने एक बहुत अच्छे वोट, उन्होंने भी परफॉर्मेंस किए और हमारे कैंडिडेट ने भी, हालांकि सब पार्टियां इकट्ठी होकर सब सेक्टर अगर आप देखें तो बरनाला में भी उतनी अच्छी हमारी परफॉर्मेंस रही है। और जैसे आपने कहा वो हमारा किला है, नतीजा जो मर्जी हो, संगरूर और बरनाला आम आदमी पार्टी का किला है, वहाँ के लोग आम आदमी पार्टी को बेशुमार मोहब्बत करते हैं।
अब लोकल बॉडीज इलेक्शंस भी आने वाले हैं।
बिल्कुल जी, लोकल बॉडीज़ इलेक्शन भी आम आदमी पार्टी मजबूती से लड़ेगी और क्योंकि इसकी सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि अभी भी बहुत सारी लोकल बॉडीज़ के ऊपर कांग्रेस का ही कब्जा है या दूसरी विरोधी, और वो कोई काम नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार करते हैं। अब शहर के लोग गली मोहल्ले के कामों के लिए वो बहुत परेशान होते हैं, स्ट्रीट लाइट का, साफ़ सफाई का मसला है, कूड़े का मसला है, सीवरेज का मसला है। तो आम आदमी पार्टी अब सब हमारे एक एक काउंसलर हम जीतेंगे, मेहनत करेंगे और उसके बाद एक एक शहर, तो जो पंजाब की विकास की रफ्तार है वो और दो गुना तेज़ हो जाएगी। जैसे अब सरपंच इलेक्शन में हमारे लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, तो अब गांव में जो काम की रफ्तार है बहुत तेज़ हो गई है। ऐसे ही शहरों में जब लोकल बॉडीज़ में हमारे आम आदमी पार्टी के लोग उस अपनी जिम्मेदारियाँ संभालेंगे तो शहरों के विकास की रफ्तार भी बहुत तेज़ हो जाएगी।
लोकसभा चुनाव की जो टीस थी, तीन सीटें जीत पाए थे, वो थोड़ा कम होगी इससे जो आज की जो जीत है?
देखिए जी, हर चुनाव अपने एक अलग नैरेटिव पर लड़ा जाता है। लोकसभा चुनाव के अलग एनालिसिस हैं, लोकसभा चुनाव में मुद्दे और होते हैं, देश के मुद्दे होते हैं। जब आप पंजाब की बात करेंगे, जब आप स्टेट पॉलिटिक्स की बात करते हैं, तो वो विधानसभा ही एक सबसे बेस्ट मॉडल होता है जिसमें आप देख सकते हैं कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी है। <coughs> क्योंकि आम आदमी पार्टी एक ग्रोइंग पार्टी है, है ना। हालांकि हम राष्ट्र सबसे जल्दी राष्ट्रीय पार्टी बने हैं, पर अभी हमें और भी बहुत लंबा सफ़र तय करना है। बहुत से हमारी जो बहुत अच्छी शानदार परफॉर्मेंस, मैं ये कहूँगा कि तीन सीटें जीतना भी बहुत शानदार परफॉर्मेंस थी। हम बहुत सारी सीटें बहुत क्लोज मार्जिन से हारे, पर ये जो विधानसभा में एक टोटली डिफरेंट होता है, मुद्दे होते हैं, इश्यूज होते हैं, और यही बेस्ट एक जजमेंट होती है कि क्या लोग आपके सरकार के बारे में कैसा सोचते हैं।
तो लोकसभा चुनाव में बेशक आम आदमी पार्टी को एज पर एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो जीत हासिल नहीं हुई थी, पर इन विधानसभा उपचुनाव में आम आदमी पार्टी ने चार में से तीन सीटें जीत ली हैं। कैमरा पर्सन।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.